व्यूअर्स, मैं हूं विकास कुमार और आज मैं आपको बताने वाला हूं कि रामायण और महाभारत का इतिहास के साथ संबंध बढ़िया से क्यों नहीं बैठता है। यानी कि आप कई लोगों को लांछन लगाते हुए देखते होंगे कि रामायण और महाभारत झूठ है, ये सिर्फ कहानी है, ये सच्ची घटना पर आधारित नहीं है। तो ऐसा क्यों कहा जाता है? कुछ इतिहासकार का ऐसा विचार क्यों है? क्या है कन्फ्यूजन उन सब चीज़ों से रिलेटेड? आज हम लोग इसी चीज़ को समझने वाले हैं, तो आप बने रहिए हमारे साथ। आज आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी बताने वाला हूँ। तो यार कुछ यहाँ पर कंसेप्ट मैं बताने वाला हूँ। जो सबसे पहला कंसेप्ट है वो ये है कि आपको समझना पड़ेगा कि हमारा धार्मिक दृष्टिकोण क्या कहता है। हमारा धार्मिक दृष्टिकोण कहता है कि हमारा जो समय है वो चार युगों में बांटा गया है। समय को चार युगों में बांटा गया। चार युग कौन कौन से हैं? सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग, कली युग। सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग, कली युग। और धार्मिक दृष्टिकोण और क्या कहता है? और कहता है ये कि त्रेता युग में राम हुए थे। त्रेता युग में क्या हुए थे? राम हुए थे, यानी कि रामायण का जो कहानी है वो त्रेता युग का है। और महाभारत का जो यानी श्री कृष्ण का जो कहानी है वो द्वापर युग का है। श्री कृष्ण का कहानी द्वापर युग का है। तो यानी कि रामायण पहले घटा था और महाभारत बाद में घटा था। त्रेता युग पहले आता है, द्वापर युग बाद में आता है। तो मतलब रामायण पहले घटा था और महाभारत बाद की घटना है, ठीक है ना। अब अगर हम लोग समझे तो इतिहासकार लोग ऐसा नहीं मानते। इतिहासकार लोग कहते कि नहीं, पहले महाभारत घटा था और तब रामायण घटा था। पहले जो घटना है वो पहले रामायण की घटना होनी चाहिए, नहीं नहीं सॉरी, पहले महाभारत की घटना होनी चाहिए और तब रामायण की घटना। ऐसा कौन मानते हैं? ऐसा इतिहासकार मानते हैं, ठीक ना। क्यों मानते हैं ऐसा? तो चलिए हम लोग समझते हैं। तो देखिए, एक चीज़ और जो आपको यहाँ पर इतिहास का कंसेप्ट समझना पड़ेगा, वो कंसेप्ट ये है कि रामायण और महाभारत की जो कहानी है, अगर इतिहासकार लोग उसको सच्ची घटना पर मानने का प्रयास करें, बैठाने का प्रयास करें, या फिर इसमें जो सामाजिक दृष्टिकोण दिखाया जा रहा है, जो सामाजिक इमेज जो दिखाया जाता है रामायण और महाभारत में पढ़ने के बाद जो हमको सामाजिक इमेज पता चलता है, सामाजिक परिदृश्य जो पता चलता है, उसके अनुसार से इतिहासकार लोग जो है अगर ये इसको सच मानने का प्रयास भी करें तो ये कहानी कहाँ तक जाएगा पीछे? ज़्यादा से ज़्यादा कहानी जो है इसको पीछे ले जाया जाता है पूर्व वैदिक काल तक। पूर्व वैदिक काल यानी कि 1500 से 1000 बीसी, यानी कि 1500 से 1000 ईसा पूर्व। और फिर उत्तर वैदिक काल यानी कि 1000 से 600 बीसी, 1000 से 600 बीसी, इतना तक पीछे कहानी ये जो है कहानी है वो ले जाया जा सकता है। अगर इसको हम सच्ची घटना पर अगर माने तो इतिहासकार का ऐसा मानना है कि ये कहानी इतना पीछे तक जा सकता है। अब इतना पीछे तक जाने के बाद एक और कन्फ्यूजन है। इतिहासकार लोग ये प्रूफ करते हैं कि नहीं, पूर्व वैदिक काल में जो है वो स्त्रियों की दशा अच्छी थी, स्त्रियों की दशा अच्छी थी। और उत्तर वैदिक काल यानी कि 1000 से 600 बीसी वाला, यानी कि इसके बाद वाला समय में स्त्रियों की स्थिति में गिरावट आया, स्त्रियों की दशा जो थी, वो जो सामाजिक दशा थी उसमें गिरावट आया स्त्रियों की। तो इसका मतलब क्या हुआ कि पहले वाला में, पहले के समय में स्त्रियों की दशा ठीक ठाक थी और बाद वाला के समय में स्त्रियों की दशा में गिरावट आ गई। ये मेरा कंसेप्ट नहीं है, इतिहासकार का कंसेप्ट है, इतिहास का कंसेप्ट है।
लेकिन अब अगर इतिहासकार लोग इस पर रिसर्च करते हैं तो वो पाते हैं कि महाभारत में स्त्रियों की दशा ठीक ठाक है, महाभारत में स्त्रियों की दशा ठीक ठाक है और रामायण में थोड़ी गिरावट आई है, रामायण में थोड़ी गिरावट आई है। तो ये क्या समझ लेंगे, ये समझ लिए कि नहीं ये महाभारत जो है ये पहले की घटना है, क्योंकि स्त्रियों की दशा ठीक ठाक है। यहाँ से समझिए, यहाँ ठीक ठाक था तो पहले वाला, पहले वाला में ठीक ठाक था और बाद वाला में गिर गया। तो यहाँ पर भी तो यही, इसमें अगर ठीक ठाक है स्त्रियों की दशा, इसका मतलब ये पहले घटा होगा, और अगर इसमें ठीक ठाक नहीं है इसका मतलब ये बाद में घटा होगा, ठीक है ना। तो इतिहासकार ऐसा मानते हैं कि नहीं ये जो पहले का घटना है और ये है बाद का घटना। तो, तो सबसे पहले यही कंफ्यूजन हो गया। धार्मिक दृष्टिकोण कुछ कहता है, धार्मिक दृष्टिकोण का कहना है कि नहीं पहले रामायण घटा था, लेकिन इतिहासकार का दृष्टिकोण कहता है कि नहीं पहले महाभारत घटा था। तो स्त्रियों की दशा के आधार पर ही नहीं, और भी कई सबूत देते हैं इस चीज़ को प्रूव करने के लिए। तो चलिए और हम लोग सबूत देखते हैं कि क्या क्या है। दूसरा जो सबूत है वो है सभ्यता का क्षेत्र। सभ्यता का क्षेत्र का मतलब क्या हुआ, पहले एक चीज़ यहाँ पर इतिहास का कंसेप्ट समझिए। इतिहास ये कहता है, या जो हमारे इतिहासकार वो ऐसा मानते हैं कि सभ्यता का विकास जो है भारत में पहले इधर हुआ, इधर के बाद धीरे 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 इधर फैलते चला गया। अब आपका जो महाभारत का कहानी है वो इधर का कहानी है, कुरुक्षेत्र, हस्तिनापुर, ये सब सब इधर का कहानी है ज़्यादातर। ये कहानी में जिक्र आता है वो इधर के स्थानों का आता है। और महा एक मिनट सॉरी, ये मैं यहाँ का महाभारत में जो कहानी है उसमें ज़्यादातर जिक्र इसका आता है, और रामायण में जो कहानी है उसमें ज़्यादातर जो जिक्र आता है वो इन क्षेत्रों का आता है, इन क्षेत्रों का आता है। तो अब इतिहासकार क्या मान लेंगे कि भाई इस क्षेत्र में तो सभ्यता पहले विकास हुआ था और इस क्षेत्र में तो बाद में हुआ था, तो इसका मतलब महाभारत पहले, रामायण बाद में। तो ये फिर ये धार्मिक दृष्टिकोण को गलत साबित करने का फिर यहाँ पर ये सबूत देते हैं, ये वाला सभ्यता का क्षेत्र वाला, कि नहीं महाभारत पहले हुआ था, रामायण बाद में हुआ था, ठीक है। अगर फिर आगे चले तो शब्दों का प्रयोग एवं सामाजिक परिदृश्य, यानी कि अगर हम लोग मतलब हम लोग नहीं, इतिहासकार लोग अगर इसको पढ़ते हैं रामायण और महाभारत को, तो उसमें जो शब्द यूज किए गए और जो सामाजिक इमेज जो लोगों का निकलता है वहाँ से, उसके आधार पर वो मानते हैं कि नहीं ये जो कहानी है या जो शब्द जो यूज किए गए हैं महाभारत में वो थोड़ा कम विकसित है और रामायण में जो शब्द यूज किए गए हैं वो ज़्यादा विकसित है। तो इसका मतलब इसका, इसका कहानी पहले लिखा गया है, इसका बाद में लिखा गया है, यानी कि ये पहले घटा और ये बाद में घटा है, ठीक है। तो ऐसा भी इतिहासकार मानते हैं। अब जो अगला जो सबसे बड़ा जो सबसे बड़ा कन्फ्यूजन है इतिहासकार लोगों का और जो सबसे बड़ा सबूत देते हैं इसको रामायण और महाभारत को थोड़ा सा उल्टा प्रूफ करने के लिए, या फिर उसको ऐसा प्रूफ करने के लिए नहीं कि, कि ऐसा प्रूफ करने के लिए कि वो इतिहास के फैक्ट पर जो सो नहीं बेस्ड है, इसको प्रूफ करने के लिए जो सो एक जो महत्वपूर्ण फैक्ट देते हैं वो क्या है कि इतिहासकार लोगों का मानना है कि नहीं ये जो महाभारत है और ये जो रामायण है वो अनेक व्यक्तियों द्वारा रचित है, यानी कि इसमें जो शब्द यूज किए हैं गए हैं वो अलग-अलग समय के शब्द यूज किए गए हैं और इसका रचना लगभग हज़ार साल आठ सौ साल के भीतर किया गया है, यानी कि 800 साल हज़ार साल के इंटरवल में मोटा मोटी किया गया रचना, रामायण का भी महाभारत का भी, ठीक है।
लेकिन अगर धार्मिक दृष्टिकोण देखें तो धार्मिक दृष्टिकोण क्या कहता है? धार्मिक दृष्टिकोण कहता है कि महाभारत की रचना कौन किए थे? वेद व्यास। और राम-, रामायण की रचना कौन किए थे? महर्षि वाल्मीकि। तो धार्मिक दृष्टिकोण कहता है कि नहीं, एक ही व्यक्ति रचना किए थे। लेकिन इतिहासकार क्या बोल दिए कि नहीं, बहुत सारे व्यक्ति मिलकर के रचना किए, अलग-अलग समय में रचना किए, ठीक ना। तो एक ये भी कंफ्यूजन यहाँ पर क्रिएट हो जाता है। फिर एक कंफ्यूजन है पुरातात्विक साक्ष्य का। पुरातात्विक साक्ष्य का मतलब क्या है कि हम लोग देखते हैं महाभारत में कि युद्ध हुआ था, महाभारत का युद्ध हुआ था जिसमें बहुत सारे योद्धा मारे गए, बहुत ज़्यादा विनाश हुआ। तो इतिहासकार लोग जाते हैं कुरुक्षेत्र, कुरुक्षेत्र को पहचानने का प्रयास करते हैं उस समय के दिए गए वर्णनों के अनुसार, और कुरुक्षेत्र में जाकर के खुदाई करते, रिसर्च करते हैं, और वो कह देते कि नहीं, ऐसा कोई युद्ध का यहाँ पर बड़ा साक्ष्य नहीं मिला है, पुख्ता साक्ष्य नहीं मिला है। और इस आधार पर भी ये जो सो रामायण और महाभारत को सिर्फ साहित्य मान लेते हैं, बल्कि सच्ची घटना उसको नहीं मानते हैं, ठीक ना। तो ये सब जो मैं बता रहा हूँ, ये सब जो साक्ष्य है या फिर ये, ये जो यहाँ पर मैं डिस्कस कर रहा हूँ, ये मेरा अपना कंसेप्ट नहीं है, ये सब किताब में दिया गया है, उसी को मैं आपको सामान्य भाषा में, आसान भाषा में समझा रहा हूँ। तो जो भी दिक्कत हो, अगर कोई खास दिक्कत हो तो वो हमें बताएं, मैं कोशिश करूँगा कि उसको एक्सप्लेन करने का। और बाकी हमारे साथ बने रहिए। धन्यवाद।